हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज मैं आपको ब्रीफ में स्टेप्स बताती हूँ ट्रांसफॉर्मेशन के। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारा फॉरेन डीएनए होता है वो क्या होता है, हमारे सेल मेम्ब्रेन पे आता है, सेल वॉल पे आता है, जो कि हमारे बैक्टीरिया की होती है। सेल वॉल बैक्टीरिया की जो होती है वहाँ पे बहुत सारे एंडोन्यूक्लियस एंजाइम होते हैं। वो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम क्या करते हैं, उस डीएनए को छोटे छोटे टुकड़ों में काटते हैं और फिर एक एंजाइम, एक हमारा डीएनए स्ट्रैंड क्या होता है, पोर के थ्रू अंदर घुसता है, जैसे कि आप इस डायग्राम में देख रहे होंगे। यहाँ पर आकर वो इमिडिएटली बाइंड हो जाता है हमारा बैक्टीरियल क्रोमोसोम के साथ, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख रहे होंगे। ठीक है, अगर वो बाइंड हो गया सक्सेसफुली तो ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्टेबल ट्रांसफॉर्मेशन। और अगर वो सक्सेसफुली बाइंड नहीं हुआ तो और वो डिग्रेड हो गया by the help of nuclease enzyme, ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन को हम क्या कहेंगे, अनसक्सेसफुल ट्रांसफॉर्मेशन। अगर आपको ट्रांसफॉर्मेशन डिटेल में समझना है तो आपको देखना होगा मेरा पूरा वीडियो जो कि मेरे youtube Channel पे पोस्ट है। तो ऐसी और वीडियो के लिए please subscribe my Learnify Eduversity YouTube channel.